नमस्कार, मार्केट टाइम्स टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूँ सुरेश मनचंदा। लहसुन, इन दिनों लहसुन ना सिर्फ कारोबारियों के लिए बल्कि किसानों के लिए भी बेहतरीन commodity है और बेहतरीन अपॉर्चुनिटी लेकर के आया है। बीते कुछ दिनों से हम लगातार लहसुन की कीमतों में जो तेजी देख रहे हैं उसका एक एनालिसिस हम करते हैं। हालाँकि ये रिपोर्ट एक मैंने एक दिन पहले डाली थी और उसमें मैंने आपको बताया था कि जो लहसुन की कीमतों के पीछे जो हम इजाफा देख रहे हैं उसके पीछे का सीधा-सीधा कारण है अंतर्राष्ट्रीय बाजारों से डिमांड। पहली बार ऐसा हुआ है 2017-18 में भी जो निर्यात हुआ था लहसुन वो तकरीबन तकरीबन सैंतालीस हजार मीट्रिक टन हुआ था, लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है जब पचास हजार मीट्रिक टन की फिगर को पार किया गया है, यानी कि साठ हजार मीट्रिक टन के पास में लहसुन का अब तक निर्यात हो चुका है। क्या यह निर्यात कंटिन्यूएशन में रहेगा? ऐसा क्या हुआ कि लगातार डिमांड निकलने लगी? ये आंकड़े मेरे नहीं हैं, ये आंकड़े सरकारी अपीडा, जी हां, agriculture produce export development authority के ये आंकड़े हैं। ये अपीडा के आंकड़े हैं। अपीडा की वेबसाइट पर जाकर के कोई भी इन आंकड़ों को टटोल सकता है, देख सकता है, उसकी जाँच कर सकता है। अपीडा साफ बताता है कि साठ हजार मीट्रिक टन के आसपास का एक्सपोर्ट हो चुका है अब तक, और इसके अलावा जो इस समय पर बाजार के अंदर जो हलचल देखने को मिल रही है उसका अगर मैं एनालिसिस करता हूं तो विदेशी बाजार के अंदर लहसुन की कीमत इस समय पर 1800 से लेकर 1800 डॉलर से लेकर 2500 डॉलर के बीच में चल रही है। यह हालाँकि चीन के जो अंतर्राष्ट्रीय भाव हैं लहसुन के उससे काफी ज्यादा हैं। अंतर्राष्ट्रीय बाजार के अंदर चाइना का जो लहसुन है वो 1500 डॉलर के आसपास है, लेकिन भारतीय जो लहसुन है वो इस बार चमत्कार दिखा रहा है और 1800 से 2500 डॉलर प्रति टन पर बिक रहा है। अब थोड़ा सा इसका और एनालिसिस कर लेते हैं। इस समय पर जो विशेषज्ञ कहते हैं, विशेषज्ञों का यह कहना है कि ये जो साल है 23-24 का जो अभी प्रोडक्शन आने वाला है, नई जो क्रॉप अब निकल करके आएगी उसमें प्रोडक्शन ज्यादा होगा, पिछले साल के मुकाबले ज्यादा होगा। अमूमन भारत के अंदर में जो लहसुन का उत्पादन है वो 33 लाख मीट्रिक टन के आसपास होता है। अब इस साल उसके बढ़ करके 36 लाख से लेकर के सैंतीस, साढ़े सैंतीस लाख टन तक होने की संभावना है। एक बात इसका ध्यान रखना होगा सभी फार्मर्स को भी और कारोबारियों को भी। दूसरी बात यह है कि पहली बार ऐसा हो रहा है कि यूएस, अमेरिकन कंट्री, ब्राजील, लेटिन अमेरिका, वहाँ से डिमांड निकल करके आई है। अमूमन वहाँ पर जो सप्लाई देता है वो चाइना सप्लाई देता है। इस समय पर अंतर्राष्ट्रीय बाजारों के अंदर में स्पाइसेस, जो मसालों का जो बाजार है, जो उसकी जो कमी है, वो उसकी जो सप्लाई चेन है वो हमने टूटते हुए देखी। हालाँकि उसका फायदा भारत को मिलना चाहिए था, लेकिन भारत के जो दूसरे स्पाइसेस हैं, जो मसालों का जो निर्यात हो रहा था, उसमें आठ फीसद की गिरावट आई है, जबकि लहसुन के निर्यात के अंदर में जबरदस्त इजाफा देखने को मिला है। अभी ये इजाफा जारी रहेगा। अब मैं आपको बता दूँ, इस समय पर Garlic फ्लैक्स, जी हाँ, Garlic फ्लैक्स की डिमांड भी निकली है। Garlic फ्लैक्स अमेरिकन जो कंपनीज हैं उन्होंने डिमांड की है भारत से। पहले जो Garlic फ्लैक्स का जो भाव चल रहा था वो सौ रुपए पर केजी चल रहा था, पर किलो का, लेकिन जैसे ही विदेशी डिमांड आई अब उसका भाव बढ़ करके एक सौ पांच रुपए प्रति किलो हो गया है। यह दूसरी बात। अब तीसरी बात यहां पर जो मैं आपको बताने जा रहा हूं विशेष तौर के ऊपर पे, यह भी माना जा रहा है कि जब आपकी अभी नई क्रॉप इसी फरवरी और मार्च के आ, आ, अंदर आ जाएगी, तब अंतर्राष्ट्रीय बाजारों के अंदर जो भाव है वो भारतीय जो लहसुन का भाव है वो खिसक करके 900 से 950 डॉलर भी आ सकता है। लेकिन डिमांड्स बनी रहेंगी, विदेशी मांग अभी भी बनी हुई है। यह फाइनेंशियल ईयर क्लोजिंग तक बहुत अच्छा यहां पर भाव देखने को मिल रहा है। और पिछले अगर सालों की बात की जाए, बिल्कुल निश्चित तौर के ऊपर यह तो रिकॉर्ड बना ही बना है। और अब तक का मैं कहूं कि लहसुन के जीवन काल का जो निर्यात है विदेशी बाजारों को, वो अब तक का सबसे ज्यादा निर्यात देखने को मिल रहा है। होलसेल बाजार के अंदर जो भाव देखने को मिल रहे हैं, होलसेल बाजारों के अंदर भाव 240 रुपए से 260 रुपए प्रति किलो के होलसेल भाव हैं। इनमें अभी और इजाफा देखने को मिल सकता है। ये जानकारी आपको अपीडा की वेबसाइट पर भी मिल जाएगी, आप अपीडा भी देख सकते हैं, इसको क्रॉस चेक कर सकते हैं जो मैंने आपको जानकारी दी है। हमारी मार्केट टाइम्स टीवी की जो फोरकास्ट रिपोर्ट है वो ये कहती है कि तेजी जो रहेगी लहसुन के अंदर वो अगले पंद्रह दिन तक ही रहेगी और इसके बाद एक हम डाउनफॉल देखेंगे। पांच से सात दिन के अंदर में जो जंप आना है वो आ जाएगा। तकरीबन ये भी जो तेजी एक्सपेक्ट की जा रही है वो करीब करीब पचास रुपए से लेकर पिचहत्तर रुपए तक की तेजी एक्सपेक्ट की जा रही है और उसके बाद बाजार जो है वो थोड़ा सा फिसलना शुरू होंगे। इसलिए आप खुद से निर्णय ले सकते हैं कि अब आपको क्या करना है। लहसुन अगर आपके पास पड़ा है तो उसको निकालना है क्योंकि नई फसल सर पर है, और या अभी उसको रखना चाहते हैं। धन्यवाद। आप कहीं मत जाइए, आप देखते रहिए मार्केट टाइम्स टीवी। और अगर आपको वीडियो पसंद आया और अगर लहसुन की हर पल की जानकारी देसी और विदेशी बाजारों की चाहिए तो आप तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करें।